Hello friends, welcome to New OXFORD EDUCATION. चलिए हम आज बिहार स्पेशल का आपका Pratice Set-03 बनाने जा रहे हैं। इसमें आपका सब वही प्रश्न शामिल है जो आपका BPSC अभी तक पूछा है, यानी BPSC द्वारा पूछे गए सभी प्रश्न शामिल है। इससे पहले हम इसका दो Pratice सेट करवा चुके हैं। यदि आप यह वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किस सुल्तान ने जमीन में जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दावा किया? तो ये क्या आपका अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर टू है कि कश्मीर का अकबर के नाम से प्रसिद्ध सुल्तान था, तो ये था आपका सुल्तान जैनुल आबिदीन, जैनुल आबिदीन, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थ्री, क्वेश्चन है कि यह कथन किसका है कि अकबर के शासनकाल में इलाहाबाद में 40 स्तंभयुक्त मंजिल के निर्माण में 5000 से 20,000 लोगों ने 40 साल तक काम किया। यह किसने कहा था? तो ये कहा था आपका विलियम फिंच, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन है कि भारत में कागज़ का प्रयोग कब प्रारंभ हुआ? तो ये हुआ आपका 12वीं शताब्दी में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। ऐसे ध्यान रखिएगा, कागज़ का प्रथम उपयोग आपका चीन में हुआ था। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन है कि भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था? तो ये होता आपका अकबर के समय में, ऑप्शन बी हो जाएंगे, अकबर के समय में। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन सिक्स है कि बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो ये था आपका बख्तियार खिलजी, याद रखिएगा बख्तियार खिलजी, ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सेवन, क्वेश्चन है कि नालंदा विहार, नालंदा विहार का ध्वंस किसने किया था? ये किया था आपका बख्तियार खिलजी, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नालंदा विहार का ध्वंस किसने किया था? विध्वंस, तो ये क्या था आपका बख्तियार खिलजी, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन है कि इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसे नियुक्त किया था? तो ये क्या था मलिक जानी को, ऑप्शन डी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन है कि हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर, दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया था? तो ये क्या था आपका 1532 ईस्वी में, ऑप्शन ए हो जाएंगे। यहाँ आपका फिर वन से स्टार्ट है। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं था? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, अधिकारियों की अक्षमता, ये कारण आपका नहीं था। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन है कि नील विद्रोह के बारे में था? नील विद्रोह किसके बारे में था? तो ये था आपका रैयत रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे, पर उनसे एक असामान्य मूल्य पर जबरदस्ती करवाई जा रही थी। ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन आपका है कि जालियांवाला नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ? तो ये होता आपका रॉलेट एक्ट के विरुद्ध। रॉलेट एक्ट हुआ था आपका 1919 में आया था। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन आपका है कि किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेज के खिलाफ विद्रोह किया था? तो ये किया था आपका बिहार में। जैसे मुंडा विद्रोह हुआ, संथाल विद्रोह हुआ, ये कहाँ हुआ था? बिहार में हुआ था। ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर फाइव। फाइव है कि निम्न में से महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन था? तो ये था आपका चंपारण सत्याग्रह, जो 1917 में हुआ था। चंपारण सत्याग्रह, जिसमें आपका तीन कठिया प्रणाली के विरुद्ध हुआ था। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स है कि चंपारण में गांधी जी को आमंत्रण किसने दिया था? तो ये दिया था आपका राजकुमार शुक्ल। ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन है कि नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार में लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ किस कर के विरोध द्वारा कर के विरोध द्वारा सरकार का विरोध किया? तो ये क्या था आपका चौकीदारी कर के विरुद्ध। ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर आपका एट है कि बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों के अधिकार को बंगाल किराएदारी अधिनियम द्वारा कब स्वीकार किया गया? तो ये क्या होगा अठारह सौ पचासी में। ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन है कि बिहार कब भारत में एक स्वतंत्र प्रदेश बना? तो ये बना आपका 1912 में बंगाल से अलग होकर। उस समय आपका बिहार में उड़ीसा भी शामिल था। तो उड़ीसा अलग हुआ आपका 1936 में। बिहार से आपका उड़ीसा अलग हुआ कब? 1936 में। जबकि आपका झारखंड कब कब अलग हुआ? तो ये हुआ आपका 2000 ईस्वी में। याद रखिएगा कब अलग हुआ? 2000 ईस्वी में आपका झारखंड अलग हुआ। इससे पहले आपका 1936 में उड़ीसा अलग हुआ। नेक्स्ट आपका है question number ten. Question number ten है कि बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा था? बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा था? तो ये आपका स्वामी सहजानंद आपका हो जाएगा, ये भी आपका बी भी हो जाएगा, आपका सी भी हो जाएगा, आपका डी भी हो जाएगा। ऑप्शन ई हो जाएंगे एक से अधिक, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर अलेवन। क्वेश्चन है आपका कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी कब गठित हुई? बिहार सोशलिस्ट पार्टी कब गठित हुई? तो ये गठित हुआ, हुआ था आपका 1931 में, ऑप्शन सी हो जाएंगे 1931 में। याद रखिएगा बिहार सोशलिस्ट पार्टी के आपका अध्यक्ष थे नरेंद्र देव, जबकि इसका महासचिव थे जयप्रकाश नारायण, याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन है कि इनमें से किसने बिहार में पहले कांग्रेस मंत्रिसभा का नेतृत्व किया? तो ये किया था आपका श्री कृष्ण सिंह, ऑप्शन डी हो जाएंगे श्री कृष्ण सिंह। ये आपका बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री भी है, कौन? श्री कृष्ण सिंह। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 11 अगस्त 1942 को हुए शहीदों के नाम उनके निवास स्थान को मिलान कीजिए। एक साइड दिया शहीदों का नाम और एक साइड दिया उसका स्थान। तो आपका हो जाएगा जगदीश जगपति कुमार, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन वन का थ्री हो जाएंगे, यानी औरंगाबाद का खराटी गांव। फिर आपका है रामानंद सिंह, इसका टू हो जाएंगे शहादत नगर। फिर आपका राजेंद्र सिंह, इसका वन हो जाएंगे बनवारी चौक सारण। फिर आपका सतीन्द्र सतीश चंद्र झा, इसका हो जाएगा फोर। नेक्स्ट आपका इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन है कि बिहार प्रोविंशियल किसान सभा का गठन कब हुआ था? तो ये होता आपका उन्नीस सौ उनतीस में। कौन किया था? तो ये किया था आपका डॉक्टर सहजानंद सरस्वती ने। कौन किया था? डॉक्टर सहजानंद सरस्वती ने, ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन है कि स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया था, उसका नाम क्या है? तो नाम इसका है हुंकार। किसका क्या था? हुंकार। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर सोलह। क्वेश्चन है कि पटना में 1913 में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना किसने की थी? तो यह क्या था आपका, याद रखिएगा सचिंद्रनाथ सन्याल। सचिंद्रनाथ सन्याल ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर एक सौ सॉरी क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि 1922 से 23 में मुंगेर में किसान सभा का गठन किसने किया था? तो ये किया था आपका मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह मिलकर किया था, इसीलिए आपका ऑप्शन ई हो जाएंगे, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से एक से अधिक, यानी आपका श्री कृष्ण सिंह और मोहम्मद जुबैर ने मिलकर किया था मुंगेर में किसान सभा का स्थापना। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन है कि 1934 में बनी बिहार सोशलिस्ट पार्टी के महासचिव कौन थे, यानी सचिव कौन थे? देखिए क्वेश्चन आ गया आपका, तो इस समय आपका सचिव थे जयप्रकाश नारायण। याद रखिएगा बिहार सोशलिस्ट पार्टी के अध्यक्ष आपका सचिव थे जयप्रकाश नारायण, जबकि उसका अध्यक्ष थे आचार्य नरेंद्र देव। याद रखिएगा अध्यक्ष थे कौन? नरेंद्र देव अध्यक्ष थे, जबकि महासचिव थे जयप्रकाश नारायण। यह क्वेश्चन बहुत अच्छा याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर उन्नीस।
क्वेश्चन है कि बिहार में किसान, सॉरी, बिहार में भारतीय संविधान सभा में सदस्य कौन थे, यानी सॉरी बिहार से भारतीय संविधान सभा के सदस्य कौन थे? तो ये थे आपका N K Sinha, sorry A N Sinha, बिल्कुल सही है। राजेंद्र प्रसाद यह भी थे, जगजीवन राम यह भी थे और श्यामानंदन प्रसाद मिश्रा यह भी थे। आपका ऑप्शन ई हो जाएंगे, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन है कि बिहार में उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था आपका मोहम्मद यूनुस। कौन किया था? मोहम्मद यूनुस। याद रखिएगा आपका कि ब्रिटिश भारत में यानी ब्रिटिश बिहार में आपका बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? मोहम्मद यूनुस। जबकि आपका स्वतंत्र बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? तो श्री कृष्ण सिंह। दोनों याद रखिएगा। ब्रिटिश भारत में कहा जाए तो आपका हो जाएगा मोहम्मद यूनुस, और आपका स्वतंत्र भारत में कहा जाए बिहार के मुख्यमंत्री कौन है? तो श्री कृष्ण सिंह। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर इक्कीस। क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान बिहार में क्रांतिकारियों का नेता कौन था? ये था बाबू कुंवर सिंह। कहाँ से था? जगदीशपुर। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर बाईस। क्वेश्चन है कि किसने यूरोपीय, यूरोपियन नील बगान मालिकों द्वारा किसानों की शोषण के तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया? तो ये किया था आपका राजकुमार शुक्ल ने। ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर तेईस। क्वेश्चन है कि बिरसा मुंडा को सोते हुए कब पकड़ा गया था? तो ये पकड़ा गया था आपका तीन फरवरी उन्नीस सौ ईस्वी को, तीन फरवरी उन्नीस सौ ईस्वी को। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर चौबीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस आपका कि असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसका परीक्षा का केवल बीस दिन ही बचे थे? ये था आपका जयप्रकाश नारायण। ऑप्शन सी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि बिहार के किस वकील ने असहयोग आंदोलन के समय अपनी लाभप्रद वकालत छोड़ दी थी? यह छोड़ा था आपका डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ऑप्शन बी हो जाएंगे, ऑप्शन बी हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि निम्न से संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो ये होता आपका अठारह सौ पचपन से छप्पन में, अठारह सौ पचपन से छप्पन में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है। क्वेश्चन है कि कितना में बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों के अधिकारों को बंगाल किराएदार अधिनियम द्वारा दिया गया था? यह दिया गया था अठारह सौ पचासी में। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट।
क्वेश्चन है कि 1920 से 22 के असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में प्रचलित मान्यताओं में में से एक था यह रही थी कि उनकी जीत होगी क्योंकि गांधी जी में धर्म के कौन है प्रतीक थे। गांधी जी क्योंकि धर्म के प्रतीक थे। ऑप्शन ए हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन है इनमें से कौन बिहार के किसान नेता थे? तो ये था आपका स्वामी सहजानंद सरस्वती। ऑप्शन टू हो जाएंगे। ऑप्शन आपका डी हो जाएंगे, केवल टू। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर थर्टी और यह आज का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन 1920 के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? तो ये था आपका छपरा से। ऑप्शन ए हो जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में। ये आपका क्वेश्चन सभी BPSC द्वारा पूछा गया प्रश्न था, इसको आप एक से दो बार जरूर बनाइएगा। आपका एग्जाम में इसी में से एक न एक प्रश्न रहेंगे, इसी में से क्वेश्चन रिपीटेड रहता है आपका हर बार एग्जाम में। तो जो भी आपका BPSC शिक्षक भर्ती वाले हैं इसे जरूर देखिएगा, और जो स्टूडेंट आप 69th BPSC देना चाहते हैं इसके लिए भी यह इम्पोर्टेंट है, यह भी इसे जरूर देखिएगा। Thank you, धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।